Guys Kufri में बर्फ़ के कारण गाड़ी फंसती हुई देख सकते हैं आप, ये नाली में घुस गया है।
Hey guys welcome to another update. तो गाइस आज मैं इस वीडियो में आप लोगों से बात करने वाला हूँ Shimla se narkanda road की क्या स्थिति है। तो गाइस अभी फ़िलहाल बंद है, तो दिन के बाद खुलने के चांस है क्योंकि आज लग चुकी है Narkanda में धूप बढ़िया वाली। और जो कल Snowfall हुई गाइस, दो फुट से ज़्यादा snow हुई है Narkanda में और Hatu peak में तीन फुट से ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है। Kufri में भी लगभग दो फुट बर्फ़ है, तो इस कारण रोड अभी क्लोज है। एक दो बजे तक रोड खुल तो जाएगा बट रिस्की बहुत होगा क्योंकि फिसलन बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है Shimla तक। तो गाइज़ पर्सनली मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि अभी आप Narkanda तक का सफ़र ना करें Shimla से। अभी आप Shimla तक आकर बर्फ़ देख सकते हैं। Narkanda अभी रिस्की बहुत ज़्यादा है क्योंकि बट सुबह शाम Black ice जमने से रोड बहुत ही ख़तरनाक हो जाता है। ऐसे में ट्रैवल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। कभी भी गाड़ी स्किड कर सकती है क्योंकि इमरजेंसी ब्रेक कभी भी लगानी पड़ सकती है। आप लोग अगर बर्फ़ में ज़्यादा ब्रेक का यूज़ करोगे उतनी ही ज़्यादा गाड़ी स्किड करेगी। तो गाइज़ पर्सनली मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग पाँच से छः तारीख के बीच Narkanda आए और मज़े ले, क्योंकि बर्फ़ रहने वाली है मार्च तक।